SDM jyoti maurya और उनके पति alok maurya का जो पूरा मामला है लगातार उलझते ही जा रहा है। आज एक लेटेस्ट अपडेट आया है। कहा जा रहा है कि जो alok maurya हैं वो उनका कहना है कि वो अपने बच्चों के खातिर माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं और jyoti maurya से वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं और साथ में ही उनका ये भी कहना है कि अब वो चाहते हैं कि मामला सुलझ जाए, लेकिन ये मामला सुलझता हुआ नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच गया है। कहा जा रहा है कि Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के संज्ञान में पूरा मामला है, जांच चल रही है। इसी पूरे मामले को लेते हुए हमने आज हम आ गए हैं Uttar Pradesh और पूरे लखनऊ में आ, शान भी हैं और काफ़ी बड़े पदों पे भी मैम रहे हैं। इनका नाम सत्या सिंह है और किसी परिचय के मोहताज नहीं है, तो सीधे तौर पे उनके पास ले चलते हैं और इस पूरे मामले पर वो किस नज़रिए से देखती हैं इस पे बात करते हैं। मैम, आपका News18 में बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, thank you. देखिए, जहाँ तक jyoti maurya की बात है और उनके पति की बात है, तो सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारा जो संविधान है उसमें सबको बराबर का हक है। और एक ये है कि कभी भी किसी को किसी की गरिमा के अगेंस्ट जाके कोई भी काम करने का कोई अधिकार नहीं है। और jyoti maurya के पति और jyoti maurya के बीच में जो भी प्रॉब्लम थी या जैसे भी थे, इतने दिन तक वो रही, उन्होंने पढ़ाया या क्या किया, ठीक है पढ़ाया, हर आदमी पढ़ाता है, लेकिन जो अ, उन्होंने किया उनके पति ने कि इस तरह से पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके एक महिला का चारित्रिक हनन किया, ये बहुत ही गलत है। और हो सकता है कि कोई, वो तो स्ट्रांग महिला है, हैट्स ऑफ हर कि वो है, वरना कोई कुछ भी कर सकता था ऐसी परिस्थितियों में जहाँ पे कि हर आदमी उनको इंगित करके सवाल कर रहे हैं, मीम्स बनाए जा रहे हैं और सोशल मीडिया पे, तो व्यक्ति की अपनी अपनी स्वतंत्रता है, उसमें कोई भी उसका हनन नहीं कर सकता है। और उनकी प्रॉब्लम थी तो वो घर में समझाते ना, घर में माफ़ी मांगते, घर में बात करते। और जो भी था, jyoti maurya ने मनीष दुबे से शादी नहीं की है, दोस्ती कोई बुरी बात नहीं है। अगर कोई किसी का समकक्ष है तो एक वो होता है ना कि जो माइंड इंटेलेक्चुअल लेवल जो होता है वो भी किसी से मैच करता है तो आदमी मिलता है, बात करता है, दोस्ती करता है। तो इन सबों को जो कि jyoti maurya के पति ने इस प्लेटफॉर्म पे ला के रख दिया है कि मुझे नहीं लगता कि दोनों के संबंध नॉर्मल हो पाएंगे। और जो भी किया है उन्होंने वो बहुत गलत किया है, बहुत ही गलत किया है कि एक महिला जो कि समाज में एक अच्छी पोस्ट पे और काम कर रही है कि उसका कैरेक्टर, उसका व्यक्तित्व तो इस तरह से उछाल के रख दिया है। तो मैं यही कहूँगी कि चाहे वो कितना भी रोए, चाहे कुछ भी करें, जो उन्होंने बिगाड़ दिया है, वो कहते हैं ना कि रहीम अ, अ, अरे बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करो किन कोई, और रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन हो। तो उन्होंने इतना बिगाड़ दिया है कि मुझे नहीं लगता है कि वो दोनों अब कैसे एक साथ रह सकते हैं या एक दूसरे को फेस कर सकते हैं।
क्योंकि कहा जा रहा है कि आलोक ने अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मार ली, क्योंकि एज अ पिता उसे ये नहीं करना चाहिए था। उसकी दो बेटियां हैं, भविष्य में जब शादी करेगा तो उसकी बेटियों को ताना मिलेगा कि भाई तुमने तो अपनी इज्जत इस तरह समाज में उछाली थी, कौन उनकी बेटी से शादी करेगा? लोग ये भी कह रहे हैं।
बिल्कुल कहेंगे, अभी भी कह रहे हैं। मैं कह रही हूँ कि जो भी उसने किया बहुत गलत किया। हाँ, उन आप जो बोल रही हैं तो उनकी बेटियों की शादी पूरा समाज बोलेगा, भले ही उनके मुंह पे कोई कुछ नहीं बोल रहा होगा, लेकिन पीठ पीछे हम आप हर आदमी बोलेगा कि उन्होंने तो अपनी पत्नी की इज्जत को उछाल के रख दिया मीडिया में।
तक जुड़िए मेरे साथ, मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत, News18।